हलो फ्रेंट वेल्कम तो माई चैनल फूडफेस विद सालिहा आज मैं बनाने वाले हूं चीज़ बॉल्स जो कि बहुत ही टेस्टी बनती हैं और बहुत ही कम टाइम हैं आएए देख लेते हैं इंग्रीडियन्स मैंने अलू मैश कर लिए हैं अब हम एक एकर के सारे इंग्रीड डाल देंगे मैंने कौन डाल लिया है अब मैं ओरिगेनो डाल रही हूं और थोड़ा सा ब्लैक प्रेपर पाउडर और थोड़ी सी हरी मिर्च का पेस्ट अब हम डालने वाले हैं में इस रैट चिली पाउडर बारी कटावा हरा धनिया और दो कॉल फ्लॉर हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे यहां पर हम एक चमज नमक डालते हैं और अच्छे से मिक्स कर लेते हैं अब मैं इसको साइड पर रखूंगे और मैदे की सलरी बना लूँगी मैंने यहां पर तीन चमज मैदा लिया है और मैं आधे कप पानी से थोड़ा थोड़ा डालके उससे घौल बनाऊंगी थोड़ा थोड़ा पानी डालके हम मिक्स करेंगे और बहुत ही पतला सा घौल तैयार कर लेंगे हमारी सलरी रैडी हो चुकी है शिका मैं जाने अलके लूब सना रहे है लगतंु पकर बनाना आ हो अब हम चीज बॉब्ड पनाने के लिए और हम मैं नों się लिया और मैं मारे और प्रॉसे चीज लिया इसको पहले हम फ्लैट कर लेंगे और बीच में चीज रहेंगे और इसको वापस से बोल की शेप रेड़े दूए और राउं ब्राउंड हमालेंगे हाथों में इस तरह से हमें सारी बोल्स तयार कर लेड़ेंगे ऐसे ही हम सारी बॉल्स परियार कर लेंगे अब मैं चीज बॉल्स पर कोट करूँगी मैंने इस लरी लिए है जो बनाई थी और ब्रेड क्रम्ब्स लिए है अब मैं एक चीज बॉल्स को ठाकर इस लरी में अच्छे से कोट करूँगी चारो तरफ से उसके बाद मैं बन को ब्रेड क्रम्ब्स से चारो तरफ से कवर कर लोगी इस तरीके से पूरी कवर हो जाने चाहिए और बन मैं इसको साइट पर रखते जाऊंगी मैंने ओल गर्म होने के लिए रख दिया था अब हम इस बोल्स को फ्राइ करेंगे हमें इनको गोल्डन ब्राउन होने का स्ट्राइ करना है मैं फोल्स की हैल्प से बॉल्स को चार तरफ से लट प्लट के स्ट्राइ कर लोगी फोल्स में फ्रीज करेंगे तो हमारी बॉल्स अभी सॉक्ट है तो फोल्स आसाने से अलट प्लट जाएंगी अब इनका कलर गोल्डन ब्राउन हो चुता है इसमें इनको निकाल देंगे और यह सब के लिए बिल्कुल रडी है अब बॉल्स आसे लिए बॉल्स आसे लिए बॉल्स